नमस्कार दोस्तों दोस्ता गाफर च्वाद बदोस्वा केताब कामार चैनल में अगर आप एक यूटूबर हो आप भी वीडियोज बना कर यूटूब के प्लैटफरम पे अपलोड करते हो काफी ज़्यादा मेहनत आप अपने वीडियोज के अंदर करते हो शुटिंग के अंदर करते हो एडिटिंग के अंदर करते हो थम्मेल बनाने के अंदर करते हो और काफी ज़्यादा आप अपने वीडियोज को सेर करते हो लेकिन ये सारा सब कुछ काम करने के बाद में आपको अपने वीडियोज के उपर 5, 10, 15, 20, 100, 200 या फिर हम कह सकते हैं मैक्सिमम हजार व्यूज की प्राप्ति होती है तो आज हम आपको इस वीडियो के मादम से ही जानगरी बताएंगे कि आप अपने वीडियोज के उपर व्यूज की मात्रा किस परकार से 1, 2,000,000 कर सकते हो यानि कि जितने व्यूज आपके वीडियोज के उपर प्राप्त हो रहे हैं आप उनके बिल्कुल डबल किस परकार से व्यूज की प्राप्ति कर सकते हो अगर आपके वीडियो उसके उपर 1 million views की प्राप्ति उरी है तो आप उन views को किस परकार से 2 million के अंदर convert कर सकते हो वो सारी की सारी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो को मदम से बताएंगे तो वीडियो काफी interesting होने वाल है और आप सभी के लिए काफी ज़्यादा फाइदे मन सावित होने वाल है तो आप सभी से नुरूद है कि आप इस वीडियो को सुर्चिल के लाज तक पूरा जरूर देखेगा without escape के तो चलिए दोस्तों बिना समय काफाएं सिर्व करते हैं हमारे आज का वीडियो देखे दोस्तों वीडियो चलूँगाने से पहले माँ सभी को एक छोटी सी जानगारी बताना चाहूँगा कि अगर आपको अपने यूटूब चैनल को परमोट कराना है तो डिस्क्रप्शन में आपको इस्टाग्राम का लिंक दे जा रहा है इस्टाग्राम के माध्यम चाप अपने चैनल के इंफोर्मेशन हमारे तक भेश सकते हो ताकि हम हमारे अगले वीडियो के अंदर आपके चैनल को परमोट कर सके जिससे आपको इवडियोज को पर ज़्यादा वीज को पराप्ति तेरे तो आपको चैनल भी दिन परती दिन ग्रोफ होता चला जाए तो maximum जितने भी नए क्रियट होते हैं जितने भी नए यूटूबर होते हैं यूटूब के प्लैटफॉम पे जो नए आते हैं उनके सामने सबसे बड़ी समश्या यही होती है कि वो अपने वीडियो को काफी अच्छे तरीके से, काफी लगन से, काफी मेहनत से सूट करते हैं थम्मेल को भी खूप अच्छे तरीके से बनाते हैं टाइटल भी बहुत ये मालिजे सर्च करकर रखते हैं लेकिन जब वो अपना तयार वीडियो यूटूब के प्लाटफॉर्म पे अपलोड करते हैं और अपलोड करने के बाद में वो ये मालिजे किसी भी परकार के कोई भी कसर नहीं छोड़ते हैं ना ही वो अपने शेयर करने के कसर सोड़ते हैं और ना ही अपने ये मालिजे सगे सम्मंदिक को बोलने की कसर सोड़ते कि हमारे वीडियोस को एक बार जरूर वाज करिए और वो उसको जहां चाहें वहां तक share भी करते हैं लेकिन इतना सब कुछ करने के बाद में भी उनके वीडियोस के उपर व्यूज की प्राप्ति होती है परकार से डबल कर सकते हो जी आँ दोस्तो जाने कि अगर आपके वीडियोस के उपर एक मिलियोस प्राप्त हो रहे है तो यह जोस्तों को जो बीडियोस आप बना रहे हो जिसमें एक ओपर बना रहे ब Karma ठीन के उपर बना रहे हो जिसी अगर बोल बंची चाहरी कि जो भी वीडियो आपका open कर रहा है open करते ही उसको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि यार इस वीडियो में दमवाली बात नहीं है और वो बिल्कुल उसको तुरंती बंद करते हैं जिससे क्या होगा आपका audience retention कम होगा और आपका वीडियो बिल्कुल ही नहीं चल पाएगा तो आपके वीडियो की starting बिल्कुल अच्छी होनी चाहिए जिससे यह मालिजिक कोई भी audience अगर आपके वीडियो को वाच कर रही है तो कुछ समय तक आपके वीडियो को पर बनी रह सकें जिससे आपके वीडियो का watch time over introduce होता चला जा वो कुछ समय तक आपके वीडियो तक बनी रह सकें जिससे आपके वीडियो का watch time hour increase होता चला जाए और दूसरे बदलाओ के अगर हम बात करें तो आपका थम्मेल आपको बनाना है प्रोफेशनल जिया दोस्तों यानि कि आपके प्रोफेशनल थम्मेल आपको बनाना है और थम्मेल को इस परकार से बनाए कि जो भी audience आपके थम्मेल को देख रही है वो देखने से इस परकार से महसूस करें कि यह बंदा काफी समय से YouTube के platform पे है और काफी अच्छे information यह देता है यानि कि आपको अपने थम्मेल को इस परकार से attractive बनाना है कि देखने वाला बिलकुल आपके थम्मेल को देखकर आपके वीडियो को ओपन करने पे मजबूर हो जाए और आपके थम्मेल से ही वो ज़्यादे से ज़्यादा information हसिल कर सके और मजबूर हो जाए कि इससे ज़्यादा और भी information उसको हसिल करनी है तो वो वीडियो को वाच ही करे जिया दोस्तों यानि कि इस परकार क का थम्मेल बनाना कि जिसमें यानिकी सब को देखने से ऐसा लगे कि यार्ट ये वीडियो को किसी परकार करी कोई भी धमवाली बात नहीं है तो वह वीडियो को ओपन करें और ऑफन करने पर हमारे स्टार्टिंस परकार से स्ट्रोंग होनी थीよね कि वो वीडियोज के उपर कुछ समय तक हमारा बना रहा है से हमारा वीडियोज का वास time hour increase हो और हमारा वीडियोज बिल्कूल viral होता चला जाए तो यानि कि हमें हमारा परते कि वीडियोज का ठंयल थोड़ा सा प्रोफेशनल बनाना होगा जो कि ज़्यादा से ज़्यादा audience को खेंच के ला सके और मजबूर करते हैं हमारे videos को open करने पे और तीसरे बदलाओ के अगर हम बात करें अगर आप एक नए creator हो अगर आपने नया YouTube channel बना है तो आपको अपने videos share नहीं करना जियां दोस्तों यानि कि अगर आप YouTube के platform पे लंबे समय तक बने रहना चाते हो और कम समय में जल्दी से जल्दी grow करना चाते हो तो आपको यह मानलेजी अपने दिमाग के अंदर बैठा लेनी है कि आपको अपने videos को बिल्कुल भी share नहीं करना Facebook पे नहीं करना WhatsApp पे नहीं करना या फिर other किसी social sites को उपर आपको अपने videos को share नहीं करना share करने से क्या होगा अब देखे maximum creator के सामने यही सवाल उत्पन होता है कि अगर हम हमारे videos को share नहीं करेंगे तो हमारे videos के उपर views किस परकार साइगे watch time hour किस परकार से increase होगा और कैसे लोगों तक हमारा videos पहुचेगा तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ आप अपने videos को कर share करते हो तो आप क्या करते हो ऐसे group के अंदर वो videos को share करते हो जो कि उस videos के बारे में कुछ भी ABC नहीं जानना चाहता तो उससे क्या होगा एक बार जरूर आपके videos के पर views की मात्रा जरूर बढ़ जाएगी लेकिन आपका watch time hour increase नहीं हुआ क्योंकि उन लोगों को आपके videos में किसी परकार की कोई भी दिल्चस्पी नहीं होगी लेकिन आपने send किया है आपने group के अंदर उसको भेज है तो एक बार जरूर आपको दिल रखने के लिए उसको open करके बिल्कुल close कर देंगे लेकिन आपका उससे audience retention बिल्कुल ही down चला जाएगा और आपका videos बिल्कुल ही ये मालिज़क खतम होता चला जाएगा और बिल्कुल भी उसको पर views की प्रापती नहीं होगी तो कोशिस यही करने है कि अगर आप अपने YouTube चैनल की growth बहुत तेजी से करना चाकते हो तो अपने videos का link आप WhatsApp, Facebook के उपर बिल्कुल भी share नहीं करिये और share करना भी पड़े तो ऐसी जगह पर share करिये जहां पर आपके videos को देखने वाले हो यानि कि ऐसी audience का group आप बनाईए चाहे WhatsApp group हो, चाहे Facebook group हो जो कि आप जैसे videos को देखना चाते हैं यानि कि जिस topic के उपर, जिस category पर आप videos बनाते हो उस परकार के logo को आप उस group के अंदर add करिये ताकि आपके videos को बिल्कुल send करते ही वो आपके videos को पूरा complete watch करें जिससे आपके videos का audience retention increase होगा और आपके videos के उपर ज़्यादा ज़्यादा views की प्राप्ति होती चली जाएगी और आपका videos भी viral होता चला जाएगा और चोता जो बतला हो आपको करना है वो अपने information को strong करना है याने कि जिस भी category के उपर आप videos बना रहे हो जिस भी topic के उपर आप videos बना रहे हो सबसे पहले आपको उसके बारे में information collect कर लेनी है और collect करने के बाद में आपको अपने videos के अंदर इस परकार से उसको लागू करना है कि आपके videos के अंदर ये मानली जिक किसी भी परकार की कोई भी कमी देखने वाले को ना लगे और आपका videos देखने के बाद में वो आपके videos को like किये भी न न रहे सके यानि कि आपको अपने videos के information इस परकार से strong रखनी है और उस videos के बारे में सारे के सारे information पहले आपको लिख लेनी है उसके बाद में ही आपको videos बनाना है कहीं ऐसा न हो कि videos आप बना रहे हो फिर आप भूल जाते हो फिर आप उसको सर्च करते हो फिर आप थोड़ी देर बाद में बताते हो तो इस परकार से आपको नहीं करना वीडियोस बनाने से पहले जिस भी टोपिकों पर आप वीडियोस बना रहे हो उसके बारे में आपको सारी के सारी information कलक करके रख लेनी है चाहे आप देख कर बोल दीजे उससे कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन information जो हो वो बिल्कुल strong हो और आपके वीडियोस को देखने के बाद में information जानने के बाद में लोग आपके वीडियोस को like करने पे मजबूर हो जाए तो सबसे main काम हमारे information क्या strong होना तो आपको अपने वीडियोस के बारे में सारी के सारी information collect करके रखने नहीं है उसके बाद ही आपको वीडियोस बनाने है और पांच में बदलाओ के अगर हम बात करें तो हमारे को title, tag और description हमारे सामने निकल के आता है यानि कि जिस भी topic के उपर आप videos बना रहे हो, जिस भी category के उपर आप videos बना रहे हो कोशिस यही किजे कि उस videos का title हमारा searchable यानि कि बार बार सर्च किया जाता हो top rank में हमारा videos आए तो आपको अपने videos का title इस परकार से रखना है जो कि बार-बार हमारे social medias पर हमारे google के उपर हमारे youtube के उपर सर्च किया जाता हो उसी परकार का videos का आपको title आपको रखना है जिससे आपका videos भी top rank में आता चला जाए और ज्यादा श्यादा views की प्राप्ति होती ही चली जाए और tag की अगर हम बात करें तो मिलते जूलते कुछ searchable tag, hashtag आप उसके अंदर इस्तिमाल कीजिए क्योंकि इस समय हमारा hashtag का जमान है hashtag से हमारा videos rank करता है suggestion list में जाता है, browse feature में जाता है और youtube हमारे hashtag से हमारे videos को recommend करता चला जाता है तो आप अपने videos का मिलता जूलता कुछ searchable hashtag भी इस्तिमाल कर सकते हो जिससे आपका videos rank करें, recommendation हो और आपका videos browse feature में जाए जिससे आपके videos के पर ज़्यादा शेया दब विश्कुप राप्ति होती रहे और आपका channel भी दिन परती दिन गुरो होता चला जाए और description की बात करें, तो description भी हमारी एक एहम बुम्बी का निबाता है काफी सारी audience ऐसी है, जो के videos को open करती है लेकिन हमारे description को पढ़ने लग जाती है तो आपको अपने videos के बारे में कुछ description box के अंदर brief में लिखना होगा, यानि कि sort and sweet बाते लिखनी होगी अगर जिस भी audience को जादा से जादा information है हसिल करनी है तो आपके videos को complete watch करें यानि कि description box के अंदर आपको सारी के सारी रामायन नहीं लिखनी अपने videos के बारे में कुछ sort and sweet बाते लिखनी है अगर उभोकता को, अगर viewers को हमारी या audience को हमारी सारी के सारी information हमारी जान नहीं है तो आपके videos को वो complete watch करें जिससे आपके videos का audience retention हाई रहेगा और आपका videos जादा से जादा viral होता चला जाएगा तो sort and sweet बाते आपको description box में लिखनी है और चठे बदलाओ कि अगर हम बात करें तो videos की side सामने निकल कहती है जियाँ दोस्तों अगर आप एक नई creator हो अगर आपने हाली में नया YouTube channel बनाया और आपका 1000 subscriber और 4000 watch time hour complete नहीं है और आप जल्दी जल्दी ये complete करना सते हो तो कोशिस यही किजिए कि जो भी videos आप बना रहे हो जिस भी topic को आप select कर रहे हो तो उसके उपर short and sweet videos बनाये यानि कि size उसकी छोटी रखिए 2, 3 या 4 minutes से ज़्यादा videos की size मत रखिए जितना ज़्यादा छोटा videos आप बनाओगे उतना ज़्यादा ही videos आपका viral होता चला जाएगा उतना ज़्यादा ही watch time hour आपको उससे उपर मिलेगा और उतना ज़्यादा ही आपका audience retention हाई रहेगा अगर आपके videos का audience retention 40 या 40% से हाई रहता है तो definite आपका videos automatically viral होता चला जाएगा YouTube भी आपके videos को viral करेगा YouTube भी आपके videos को recommend करेगा YouTube भी आपके videos को suggestion list में डालता चला जाएगा जिससे आपका channel को उपर watch time hour तो increase होंगे होंगे views भी आपके double speed से आपके increase होते चले जाएगे और जिन लोगों का information अच्छी लगती चले जाएगी वो videos को like भी करते चले जाएगे और आपके channel को subscribe भी करते चले जाएगे जियां दोस्तों यही कुछ 6 चोड़े चोड़े बदलाव करकर आप अपने videos के उपर अपने channel के उपर double speed से views की प्राप्ति कर सकते हो और अपने channel का criteria आप within 1 month के अंदर आप easily complete कर सकते हो और YouTube से आप ज़दे ज़दा पैसा कमा सकते हो जियां दोस्तों यही कुछ चोड़े से information थी सोता आप लोगों के साथ share कर लिजाए वीडियो अपको अच्छा लगा तो एक like चरूर कर देना पुरां दोस्तों अगर आप अमारी channel पर पहली बार है तो वीडियो को like, share और channel को subscribe करना मात बुलिएगा